बलराम सिंह जी, आप अनम्यूट करके बात कर सकते हैं सर।
नमस्ते सर।
नमस्ते बलराम जी।
सर मैं एफिलिएट मार्केटिंग और इसके साथ freelancing दोनों करना चाहता हूँ, क्योंकि वेबसाइट है जी।
एक चुनना पड़ेगा, एक चुनना पड़ेगा।
फिर freelancing मेरे लिए बेस्ट है।
ओके, freelancing आपने चुन लिया, क्या
हाँ जी, वेबसाइट वगैरह मैं अच्छे से बना लूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी।
क्या बना लेंगे?
वेबसाइट जो है मैं अच्छे से बना पाऊंगा।
वेरी गुड। आपका फ्रीलांसिंग फॉर वेबसाइट ये फाइनल है।
जी।
वेरी गुड। किसके लिए वेबसाइट बनाओगे
सर? लोगों के लिए, अ, मतलब प्रमोशन के लिए। जैसे अ, मेरी वाइफ जो है कॉस्मेटिक प्रोडक्ट बनाती हैं, तो उनकी वेबसाइट मैंने बना दी है ना, तो उसको सारे इकोसिस्टम को क्रिएट करूंगा, उसको ऐड वगैरह भी लगाऊंगा। तो
बलराम जी? किस प्रकार के लोगों के लिए आप वेबसाइट बनाना चाहते हो? क्या आप हेल्थ प्रोफेशनल्स के लिए बनाना चाहते हो?
सर हेल्थ वाले भी आएंगे, वो तो सभी तरह के आएंगे, ई ई कॉमर्स और ये सारी।
ऐसे नहीं हो सकता, कोई एक चुनना पड़ेगा। बलराम जी, कोई एक चुनना पड़ेगा।
अच्छा अच्छा, तो फिर Suggest कीजिए सर।
मैं नहीं Suggest करूंगा, आपको चुनना है। मैं सवाल पूछता हूं, आप जवाब दीजिए। क्या आप हेल्थ वालों के लिए वेबसाइट बनाना चाहते हो?
सर मैं तो सभी के लिए बनाना चाहता हूँ।
फिर आप काम नहीं कर पाएंगे आगे। आपको कोई एक चुनना पड़ेगा। जो सबके लिए काम करता है वो किसी के लिए काम नहीं करता।
ब्यूटी फ़ील्ड के।
सिंपल चीज समझाता हूं आपको, मैं ये क्यों कह रहा हूं, मैं ये क्यों कह रहा हूं, आप समझने की कोशिश कीजिए।
मैं ब्यूटिशियन के लिए बनाऊंगा फिर। जी।
हेल्थ में आते हैं जिम ओनर्स, जो जिम में काम करते हैं, जो हेल्थ की ट्रेनिंग देते हैं, जो डायबिटीज रिवर्स करते हैं, जो ब्लड प्रेशर का इलाज करते हैं। क्या वो लोग आपके टारगेट ऑडियंस हैं?
नहीं सर।
नहीं है। तो चलो हेल्थ खत्म हो गया। रिलेशनशिप पे आते हैं। रिलेशनशिप में जो लोग डिवोर्स ले रहे हैं उन्हें आप बचाने की कोशिश करते हो, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के प्रॉब्लम्स होते हैं उन्हें आप सॉल्व करते हो, किसी का सेक्स से रिलेटेड प्रॉब्लम होता है वो आप सॉल्व करते हो।
नहीं सर, मैं
क्या ये आपका टारगेट मार्केट है?
No sir.
No, very good, relationship भी नहीं है। आ जाते हैं करियर पर। कोई नौकरी कर रहा है और उसे प्रमोशन नहीं मिल रही है, वो अपनी वेबसाइट बनाना चाहता है, क्या ये आपके टारगेट ऑडियंस है?
नहीं सर, ये भी नहीं है।
नहीं। चलिए वेरी गुड, ये भी नहीं है। आर्ट एंड क्राफ्ट में आते हैं जो गाना गाते हैं, डांस करते हैं, ड्राइंग पेंटिंग सिखाते हैं, म्यूजिक सिखाते हैं, क्या ये आपका टारगेट है?
ये भी नहीं है सर।
वेरी गुड, ये भी नहीं है। पर्सनल डेवलपमेंट में लोग आते हैं जो पब्लिक स्पीकिंग सिखाते हैं, बात कैसे करनी है, इंप्रेशन कैसे जमाना है, इंग्लिश कैसे बोलनी है, क्या ये आपका टारगेट ऑडियंस है?
ये भी नहीं है।
वेरी गुड, ये भी नहीं है। आते हैं एकेडमिक्स पर। एकेडमिक्स में क्या आप English, maths, Marathi, history, geography, science, ये जो सब्जेक्ट सिखाते हैं, क्या उन लोगों को आप टारगेट बनाते हो?
नहीं सर, इसमें मैं देख पा रहा हूँ बिजनेस वालों के लिए मैं वेबसाइट बनाऊंगा। जैसे
वेरी गुड। तो आपने आइडेंटिफाई कर लिया इसमें से एक कि आप जो बिजनेस ग्रो कराना चाहते हैं, जैसे कि आपने कहा आपकी वाइफ जो है वो कॉस्मेटिक्स बनाती है, तो आप जब उनके लिए वेबसाइट बना रहे हो तो आपका टारगेट है कि उनकी सेल बढ़े, तो आप बिजनेस वाले लोगों के लिए काम करना चाहते हैं।
जी। जी। जी सर। जी सर। Right sir.
परफेक्ट, आप उनकी सेल्स इंक्रीज करना चाहते हैं।
जी सर, ठीक है।
ओके, तो अब आप फ्रीलांसिंग करेंगे, वेबसाइट्स बनाओगे बिजनेसमैन लोगों के लिए ताकि उनकी सेल बढ़ सके।
जी सर, जी।
क्या ये क्लैरिटी आपको मिल रही है?
जी सर, बिल्कुल क्लियर हो गया।
वेरी गुड। अब इसमें किंतु परंतु सोच विचार एनालिसिस पैरालिसिस नहीं करेंगे, जो फाइनल होता जा रहा है उसे फाइनल करते चलेंगे, राइट?
जी सर।
अब इसे ब्रांडिंग किस तरीके से करेंगे? क्या आपके पास कोई नाम है जो आप अपने इस सिस्टम को देना चाहते हो या आप अपने नाम से कंटिन्यू करना चाहते हैं?
सर मैं अपने नाम से कंटिन्यू करूँगा।
वेरी गुड, तो आप अपने नाम से कंटिन्यू करेंगे। आप अपने नाम का एक लोगो बना सकते हैं सिंपल सा, जहां पे आप डाल सके हर जगह सेम।
जी सर।
ये कोई चित्र या कोई सिंबल होना जरूरी नहीं है, आप अच्छे फॉन्ट में अपना नाम लिख दोगे तो भी काफी है।
जी सर।
अब आपकी पोजीशनिंग क्या है? कहिए, मेरा नाम बलराम सिंह है,
जी, मेरा नाम बलराम सिंह है और मैं
मैं वेबसाइट्स बनाता हूं
वेबसाइट बनाता हूँ
बिजनेसमैन लोगों के लिए
इसमें लोगों के लिए।
ताकि वो अपनी सेल बढ़ा सके।
जी सर।
कहिए, ताकि वो अपनी सेल बढ़ा सके,
ताकि वो अपनी सेल बढ़ा सकें,
अच्छे पैसे कमा सके
अच्छे पैसे कमा सकें,
और एक खुशहाल और आजाद जिंदगी जी सके।
एक खुशहाल और आज़ाद जिंदगी जी सकें।
ये लिखकर रखना चाहिए आपको, ये आपकी पोजीशनिंग है।
जी सर।
अब ये क्यों करना चाहते हो आप? आप अपनी बीवी के लिए वेबसाइट क्यों बना रहे हैं?
सर उनके बिजनेस को प्रमोट करने के लिए, सेल बढ़ाने के लिए, प्रॉफिट के लिए।
क्या फर्क पड़ता है उनका बिजनेस बढ़े ना बढ़े आपको?
नहीं, बिजनेस बढ़ेगा तो इनकम बढ़ेगी सर।
क्या होगा इनकम बढ़ने से?
सर मोस्टली जो प्रॉब्लम है वो तो 95% पैसे से ही खत्म होती है।
इतना पैसा जरूरी क्यों है? आपकी वाइफ अभी भी तो कुछ पैसे कमा रही होगी,
पैसा तो जी।
तो आप ज्यादा कमवाना चाहते हैं। आप चाहते हो कि बिजनेस बढ़े, which is not wrong, it's right, लेकिन क्यों, इसका कारण क्या है?
जी। बिजनेस बढ़ सर उनका हम्म, नाम मतलब अच्छ- अच्छे उस पर पहुंचे, लोग उनको जाने पहचाने, एक ब्रांड
तो ये आप सिर्फ अपनी वाइफ के लिए या महिलाओं के लिए करना चाहोगे या हर बिजनेसमैन के लिए करना चाहोगे?
हर बिजनेसमैन के लिए।
तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि आप हर एक बिजनेसमैन को एम्पावर करना चाहते हो, उनमें ये कौशल्य लाना चाहते हो कि वो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर अपना बिजनेस ग्रो कर सकें, चाहते हैं ये?
जी सर, जी सर।
Yes sir.
तो क्या ये आपका मिशन बन सकता है कि मैं हर एक बिजनेसमैन को काबिल बनाना चाहता हूं, डिजिटली काबिल बनाना चाहता हूं?
जी सर, ये मिशन बन सकता।
राइट राइट है, आप रेजोनेट कर रहे हो इसके साथ?
जी सर। जी सर।
वेरी गुड। आज से दस साल बाद अगर आप ये काम कर रहे हो तो आप अपने आप को क्या करता हुआ देखते हो? आपका विजन क्या है?
जी सर, मैं लोगों की हेल्प करता हुआ देखूंगा अपने आप को, लोगों को बिजनेस ग्रो करता हुआ देखूंगा और सबका अच्छा ही सोचूंगा, क्योंकि सेवा भाव रहेगा।
क्यों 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 लोगों की हेल्प क्यों करनी है? बलर, बलराम जी, लोगों की हेल्प क्यों करनी है?
सर सेवा भाव जो है प्रिंसिपल में इसलिए कर रहे हैं।
करेक्ट। और ये करने से आगे क्या होगा? दस साल आप ये काम कर रहे हो, आगे क्या विजन है?
सर सर मैं तो ये करता ही रहूंगा जब तक हूँ।
वो तो मैं समझ रहा हूं, लेकिन क्यों कर रहे हैं ये? पैसा कमाने के लिए, ठीक है। एक बार पैसा आ जाएगा तो क्या बंद कर दोगे?
नहीं सर, मैं कंटिन्यू करता रहूंगा।
क्यों कंटिन्यू करेंगे?
सर लोगों का भला होगा, इससे सेवा होगी लोगों की।
तो क्या ये कह सकते हैं कि एक एंटरप्रेन्योर जो होता है, जो बिजनेस करता है, वो स्ट्रगल करता है और उसकी स्ट्रगल को आप कम करना चाहते हैं उनको डिजिटलाइज करके,
जी सर। जी
ऐसा कह सकते हैं या नहीं
सर, कह सकते हैं सर।
कह सकते हैं? तो इस प्रकार से आपको पहले तो इमेजिन करना पड़ेगा आपका विजन क्या है आज से दस साल बाद, पंद्रह साल बाद, बीस साल बाद। जैसे मैं कहता हूं मैं कम से कम दस लाख लोगों को हेल्प करना चाहता हूं, तो क्या आप ये कह सकते हैं मैं कम, कम से कम दस लाख छोटे बिजनेसमैन को हेल्प करना चाहता हूं कि वो अपना डिजिटल इकोसिस्टम बनाएं, अपनी वेबसाइट्स क्रिएट करें, अपने बिजनेस को ग्रो करें।
जी सर।
क्या ये हो सकता है?
जी सर, हो सकता है।
तो क्या ये आप अपना विजन बना सकते हो? क्लियर है आपकी ब्रांडिंग?
जी सर, क्लियर है।
कोई doubt?
No sir, no doubt.
Okay, अब आपको अपना इकोसिस्टम इस हिसाब से चेंज करना होगा। अगर आप बलबीर सिंह के नाम से या सॉरी बलराम सिंह जी के नाम से फ्रीलांसिंग करना चाहते हैं तो ये रेकमेंड करूंगा कि आप बलराम सिंह डॉट कॉम अगर मिलता है तो ले लीजिए, डिजिटल बलराम।
Sir भाई
इसे शॉर्ट करेंगे, ऐसा करेंगे कि लोग जल्दी याद रख सकें। अब आपकी वेबसाइट पर आप कंटेंट क्या डालेंगे?
करेक्ट।